नमस्कार, आप देख रहे हैं NMF News, मैं हूं इंद्रमोहन। 8 नवंबर 2016, ठीक एक साल पहले रात के 8 बजे नरेंद्र मोदी कैमरे के सामने आते हैं और नोटबंदी की घोषणा कर देते हैं। आज एक साल उसको बीत चुका है। हमारे साथ Shashivardhan Shakya उर्फ मिनी अखिलेश हैं और उनके साथ हैं हमारे 10 reporter जो उन नोटबंदी और यूपी की समस्याओं पर, या यूं कहें कि देश की समस्याओं पर उनसे 10 सवाल करेंगे। अ, शशिवर्धन जी उर्फ मिनी अखिलेश, आपका स्वागत है।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने याद किया और मुझे तो याद है चुनाव में जब उत्तर प्रदेश में चल रहे थे तब भी आपने याद किया, और आज जब एक साल हुआ है नोटबंदी को तब आपने याद किया, तो आपको मैं शुभकामना देता हूँ, स्वागत करता हूँ।
पहला सवाल मैं ही आपसे पूछ लेता हूँ। नोटबंदी को एक साल हो गए हैं, Samajwadi Party में उस दौर को याद करें तो नेताजी कह रहे थे कि समय चाहिए, और अखिलेश मिल के आते हैं मोदी से और कहते हैं अप्रत्यक्ष तौर पे कि नोटबंदी अच्छा फैसला है। अब कैसे देख रहे हैं आप?
मैं एक तो पहले जो दिल्ली बहुत कम जाता हूँ, और अगर गया था मिलने तो हमारे जो सांसद हैं उनके साथ चाय पे गया था। हाँ, सेंट्रल हॉल में प्रधानमंत्री जी मिले, उनसे बात हुई, और जहाँ तक मैंने तकलीफें बताई, लोग जनता परेशान थी उत्तर प्रदेश की, उस बारे में बात की। अगर आपको लगता है तो मैं नहीं समझ सकता, लेकिन इतनी जानकारी है कि मैंने लोगों की दिक्कतें बताई थी प्रधानमंत्री जी को।
सर, मेरा सवाल है कि ऐसी वो कौन सी चीज़ है जो यूपी की जनता को बीजेपी की बात क्लिक कर गई, लेकिन समाजवादी की, Samajwadi Party की बात वो समझ नहीं पाए?
जब चुनाव चल रहे थे उत्तर प्रदेश में तब भी मैंने कहा, और कई जर्नलिस्ट आए मेरे पास, बोले नोटबंदी आपके खिलाफ जा रहा है। मैंने तब भी कहा जनता कभी कभार लोकतंत्र में समझाने से नहीं बहकाने से वोट देती है। हमने मान लीजिए कहा कि हम एक्सप्रेस वे बना रहे हैं, उन्होंने कहा कि हम बुलेट ट्रेन ला रहे हैं। मैं, हमने कहा कि हमने 18 लाख लैपटॉप बांट दिए, उन्होंने कहा आपने मुसलमानों यादवों में कर दिया। हमने कहा हमने मेडिकल में सीटें बढ़ाई, उन्होंने कहा आप कब्रिस्तान की बात उठा दी। तो लोकतंत्र में जनता समझाने से नहीं बहकाने से वोट देती है, और हम समाजवादी बहका नहीं पाए। और जहाँ तक आपके सवाल की बात है तो मुझे वो कहानी याद आ गई। एक ने बहुत तपस्या की और जब प्रभु प्रकट हुए तो बोले कि मांगो, क्या मांगते हो? तो उस भक्त ने बोला कि मुझे कुछ मांगना है। तो प्रभु ने बोला कि देख, लेकिन याद रखना जितना तुम मांगोगे उसका डबल देंगे हम आपके पड़ोसी को। तो उसने मांगा कि मेरी एक आंख फूट जाए। तो ये हुआ उत्तर प्रदेश में। देश का तो अर्थव्यवस्था की गति रुकी गई, उत्तर प्रदेश का भी विकास रोक दिया।
तो सर आपका कहने का मतलब ये है कि यूपी में जो योगी सरकार बनी है वो लोगों को बहका बहका के बनी है।
वही मैं पूरे उत्तर प्रदेश चुनाव में कहा, बहकाने का काम किया है। आज बुलेट ट्रेन की बात की, वो बुलेट ट्रेन की आज किसी भी किस दिशा में किसी को नहीं पता। अच्छे दिनों की बात, गंगा सफ़ाई की बात, वो बहका नहीं पाई। हम अपना, हमने समाजवादियों का हमारा काम बोलता है और वो कब्रिस्तान और शमशान की बात करते रहे।
उत्तराखंड का चुनाव हुआ, आपने कहा बहकाने की बात, लेकिन आप कैसे नहीं बहका पाए? इतना बड़ा फैसला था, इतना बड़ा विरोध की एक लहर थी, पूरा देश जो है वो लाइनों में खड़ा था और उसके बाद भी चुनाव होता है प्रदेश में, आप की जो पार्टी है वो एक हिसाब से कहिए गर्क में चली जाती है। इतना बुरा हाल होता है जो अभी तक Samajwadi Party के इतिहास में नहीं हुआ। तो आप कैसे देखते कि आप अपनी बात को जनता तक समझा नहीं पाए, कैसे नहीं समझा पाए?
आपने अगर उत्तर प्रदेश में जब चुनाव चल रहे हैं तब हमारी भाषाओं को, रैलियों को सुना होगा, तो मैंने तब भी कहा था, नोटबंदी लागू हुई, लोगों को लगा कि जैसे अमीरों का पैसा भी रुक जाएगा, हमारे गरीबों को लगा, लेकिन हमारा गरीब बेचारा नहीं समझ पाया कि अमीरों का पैसा नहीं रुका उससे। जिसका बड़ा अकाउंट होता है उसे खुद बैंक मैनेजर फोन करता है, बताइए कब आ जाए आपको। तो ये नोटबंदी, मुझे तो आ, वो आठ तारीख की वो रात याद आती जब प्रधानमंत्री आए थे टीवी के सामने और कहा था ये नोटबंदी से दो दो फायदे होने जा रहे हैं। पहला नक्सलवाद और आतंकवाद खत्म हो रहा है और दूसरा भ्रष्टाचार। मैं आज एक साल हो गया तो कम से कम आंकड़े देने चाहिए सरकार को कितना भ्रष्टाचार खत्म हुआ। और जहां तक आतंकवाद की बात है तो बताना चाहिए कितना सीमा पे रुका है आतंकवाद। तो आप ये किसको समझा रहे हैं? ये बहकाने का काम किया है और वही इस बात का आ, मैं कहूँगा कि समाजवादी बहका नहीं पाए, विकास पे लगे रहे, काम बोलता है बोलते रहे और उन्होंने बहका दिया जनता को।
सर, आप कह रहे हैं कि लोगों को दिक्कत हुई नोटबंदी से, लेकिन बीजेपी वहीं पर नोटबंदी का जश्न मना रही है एक साल पूरा होने पर, तो इस पे आपकी क्या राय है?
अगर अच्छे दिनों वाले जश्न मना रहे हैं और आपका सवाल है तो शायद आपने एक पुराना गाना सुना होगा, देवानंद का है शायद वो, कि बर्बादियों का जश्न मनाता चला गया। अगर कोई बर्बादियों का जश्न मनाए तो मैं समझता हूं देवानंद के बाद ये दूसरे अभिनेता होंगे जो बर्बादियों का जश्न मना रहे हैं। जिस नोटबंदी से गरीबों को, किसानों को आत्महत्याएं करनी पड़ी हो, देश का विकास रुका हो, न जाने कितनी कंपनियों लोगों को निकाल दिया, लोग सड़क पर आ गए, लोगों को शादी में, अंतिम संस्कार में जितनी दिक्कतें झेलनी पड़ी, अगर उसका जश्न मना रहे हैं ये लोग तो मैं समझता हूं जनता के साथ धोखा है और सरकारों का काम जनता को धोखा देने का नहीं होना चाहिए।
अखिलेश जी, आपसे एक सवाल और है मेरा। आपने कहा कि नरेंद्र मोदी जी आपको नेता कम अभिनेता ज़्यादा क्यों लगते हैं? आपने कहा कि एक अच्छे नेता हैं, जश्न मना रहे।
एक बड़े अभिनेता ने कभी अपना नाम सिला हुआ कोट पहना था, आज वो कोट पहनने का काम कौन कर रहा है? इसीलिए मैंने कहा प्रधानमंत्री जी हैं, उनको कम से कम जनता का, का जो विकास है वो करना चाहिए। आप कभी बोल दें कि गंगा सफाई होगी, आपकी गंगा सफाई किस स्तर पे है, किस दिशा में, वो पता करिए। आदर्श गांव की बात कही आपने, वो किस दिशा में है। और मैं तो कहूँगा कि चुनाव में पूरे देखा हमने जिस तरह चुनाव प्रचार किया और वो आए, और मैं तो कहूँगा कि वो अभिनेता हैं, झूठ बोलने वाले सबसे बड़े प्रधानमंत्री हैं। हमारे यहाँ जब कोई भी कसम खाता है तो गंगा के सामने हाथ उठा के कहता है कि हम गंगा की कसम खाते हैं, और उन्होंने कहा था गंगा की कसम खा के कि हम विकास करेंगे और बनारस में विकास करेंगे। अब बताइए क्या-क्या बातें हुई थी, आज तो वो नहीं हो रहा। और हम तो बनारस में 24 घंटे बिजली दे रहे थे, उन्होंने कहा हम 26 घंटे देंगे। अब ये बताइए 26 घंटे कहां से आ जाएंगे? तो ये जनता किसको समझा रहे हैं आप?
सर, जनता आज भी बीजेपी के साथ है, लेकिन आप कह रहे थे कि बीजेपी से लोग खफा हैं।
मैं यह समझता हूं कि एक कहावत है, भूखे पेट भजन ना होए गोपाला। तो जब भूख लगेगी, और शायद वो टाइम आने वाला है, और मैं तो कहूंगा आ चुका है। आज मुझे बताते हुए बहुत खुशी है कि अगर Samajwadi Party के साथ सबसे ज्यादा कोई जुड़ा है तो युवा जुड़े हुए हैं, और अगर युवा जुड़े हैं इसका मतलब कहीं ना कहीं उनको इंतजार था नौकरियों का, वो नौकरियां उनको नहीं मिल रही। तो वो जो कहावत भूखे भजन ना होए गोपाला, वो बहुत जल्दी सिद्ध होने वाली है। और अगर नोटबंदी पे आपने बुलाया तो एक बात मैं और कहना चाहूँगा, अगर मान लीजिए आपके घर में कोई खतरनाक चूहा आ जाए तो उसे पकड़ने के लिए आप पूरे घर में आग लगा दें। अर्थव्यवस्था को कितना रोकने का काम किया, रिजर्व बैंक की रिपोर्ट खुद कहती है कि जितना रुपया गया उसमें निन्यानवे परसेंट वापस आ गया, और उसी रिपोर्ट में कहा गया कि देश की गति रोकने का काम किया इस नोटबंदी ने। तो मैं समझता हूं जनता के साथ ये बहुत बड़ा धोखा है, और वो आंकड़े देने चाहिए प्रधानमंत्री जी को कि कितना मुनाफा हुआ और कितना पाकिस्तान से काला धन आया है।
अखिलेश जी, मेरा आपसे सवाल है, 2014 में जब चुनाव हुए थे यूपी में, तब वहाँ पे आपकी सरकार थी, लेकिन रिजल्ट क्या आया, आपके खिलाफ आया, आप वहाँ पे चुनाव हार गए। आपकी तिहत्तर सीटों पे बीजेपी जीती है वहाँ पे। 2019 में आपकी किस तरह की प्लानिंग है, क्योंकि अब तो यूपी में आपकी सरकार भी नहीं है, यूपी में बीजेपी की ही सरकार है, तो आपकी क्या तैयारियां हैं वहाँ पे?
Samajwadi Party संघर्ष की पार्टी रही है और समाजवादियों ने सीखा है जीतना, और अगर हार जाएं तो हार से सीखना। और मुझे बताते हुए खुशी है इस बात की कि आज युवा कम से कम समाजवादियों की तरफ देख रहा है और जो भी विकास किया उसकी बात हो रही है। मान लीजिए हमने एक्सप्रेस वे बनाया, 326 किलोमीटर का एक्सप्रेस वे 22 महीने में बना दिया।
उसकी चर्चा हो रही है। और अगर इनको काम करना है अच्छे दिनों वालों को तो कम से कम बलिया वाला बना दें, लेकिन ये तो केंद्र तो नहीं बना पाएगी, उसको एनआरएचआई को दे दिया, कोई कह रहा है उसको नीति आयोग बनाएगा। और मैं समझता हूँ इसको कोई नहीं बनाएगा, 2022 में आर्यम समाजवादी वही बनाएँगे। और जिस तरह युवा जुड़ा है, मैं समझता हूँ बहुत जल्द समाजवादी सत्ता में लौटेंगे। और मुझे खुशी है इस बात की कि कम से कम मैं आज आपके सामने कह रहा हूँ और मौका मिलेगा 2022 में फिर भी हम आपसे ही कहेंगे।
आप कह रहे हैं समाजवादी संघर्ष की पार्टी है, आप हार से सीख, सीखने की बात कर रहे हैं, लेकिन अमित शाह का प्लान है यूपी में 80 की 80 सीटें जीतने का, तो मतलब आप बाहर से लड़ने का मन विचार बना रहे होंगे प्लान, यूपी से बाहर से लड़ना चुनाव या यूपी में ही चुनाव लड़े?
आपकी जिस तरह की उम्र है, मैं समझता हूँ साइकिल चलाई होगी आपने, कॉलेज में जाते होंगे जब, और मान लीजिए विपरीत दिशा में अगर हवा चल रही होगी तो भी साइकिल आपने पैडल मारा होगा। तो वो काम हम समाजवादी के युवा करेंगे। अगर विपरीत हवा है तो हम समाजवादियों में जो उत्साह है, विपरीत दिशा में भी साइकिल चलाएँगे। और कई समाजवादी तो हैंडल छोड़ के साइकिल चलाते हैं, तो वो कम से कम मिलेगा और विपरीत दिशा में साइकिल चलेगी और विकास होगा।
आपकी साइकिल पैडल से चलती है, बीजेपी की साइकिल चलती है राम मंदिर से, और राम मंदिर पे आप देखिए अभी समझौते की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, तो बीजेपी कहीं ना कहीं 2019 में माहौल बनाएगी राम मंदिर की तरफ। अगर वो मामले को सुलझा लेते हैं तो भी वोट अपने पक्ष में करने की कोशिश करेंगी। तो क्या बीजेपी फिर 2019 में अपनी पैडल, जो उनकी पैडल है, उसके सहारे, ऐसा तो नहीं कि समाजवादी की जो साइकिल है वो पीछे रह जाए और बीजेपी पैडल मार के आगे निकल जाए?
देखिए, ये जो समय है सब युवा आज समझ गए हैं और सब विकास की तरफ देख रहे हैं, तरक्की की तरफ देख रहे हैं। और मुझे खुशी है इस बात की कि समाजवादियों के साथ भी जो युवा जुड़ा है वो आज विकास की बात कर रहा है। मैं एक पाल के लिए कह सकता हूँ कि राम मंदिर मुद्दा हो सकता है, लेकिन हमने भी अयोध्या में हब बनवाया है, म्यूजियम बनवाया है। अगर ये मुद्दे हैं तो मैं समझता हूँ कि लोग हमारे साथ भी जुड़ेंगे।
ने साइकिल संघर्ष की बात की, जब आप यहाँ आ भी रहे होंगे सड़कों से होके तो साथ में साइकिल का ट्रैक भी बनवाया हुआ है, सड़कों पे जाम लगी रहती है, साइकिल का ट्रैक खाली है। यही हाल Samajwadi Party की भी हो रही है।
आप, आपसे मैं पूछना चाहता हूँ, आप कहाँ से आते हैं?
मैं तो आप लखनऊ से आए या कभी भी दिल्ली में भी जहाँ आपने नोएडा के कुछ क्षेत्रों में बनाया है साइकिल का ट्रैक, वो पूरा खाली रहता है और जाम बराबर ही लगा रहता है।
आप थोड़ा आगे जाइए गाँव में और वहाँ पता करिए जो अच्छे दिनों वालों ने शौचालय बनाए हैं उसमें कितने लोग जा रहे हैं। अगर अच्छे दिनों वालों के शौचालय में कोई लोग नहीं जा रहे हैं तो साइकिल ट्रैक पर अगर कोई नहीं जा रहा तो उस पर कैसे दिक्कत हो सकती है। और जहाँ तक आपके सवाल की बात है, आप सड़कों से आते हैं, जाम लगा हुआ है, और जिस दिन आप साइकिल ट्रैक पे चल लेंगे साइकिल से, तो मैं कह सकता हूँ कम से कम आपका पेट कम हो जाएगा।
तो उसका प्रयोग करिए, यही सी उद्देश्य से बनाया गया था। अब आज आप देखिए कितना कोहरा उत्तर प्रदेश में, पूरे दिल्ली में, तो कोहरे में प्रदूषण बढ़ रहा है, उसको रोकने और इसी जाम से निजात करने के लिए साइकिल ट्रैक बनाया गया था। और आज भी मैं कहता हूँ जिसमें जो भी मजदूर अगर किसी की मौत हो जाती है उसको मुआवजे का भी ऐलान था, तो उसका गलत प्रचार किया गया। ये अच्छे दिनों वालों के शौचालय में कोई नहीं जा रहा, गाँव पता कर लीजिए, तो इनको कैसे दिक्कत हो सकती है। और मैं तो प्रधानमंत्री जी की बात कहूंगा, उन्होंने कहा था छप्पन इंच का सीना है। अब कम से कम मैं कहना चाहूंगा कि अमित शाह जी को अपने पेट का भी साइज बताना चाहिए, और अगर ज़्यादा है तो उन्हें साइकिल ट्रैक का उपयोग करना चाहिए।
छप्पन इंच के सीने की आपने बात की, राहुल गांधी आजकल खूब एक्सरसाइज कर रहे हैं, तो 2019 राहुल के साथ आपको लग रहा है कि जो राहुल का छप्पन, सॉरी मोदी का जो छप्पन इंच का सीना है, राहुल कहीं ना कहीं मोदी को टक्कर देंगे?
राहुल जी युवा हैं और गठबंधन किया था तो युवाओं का गठबंधन था, यूपी के दो लड़कों का गठबंधन था, तो ये चलता रहेगा। और अगर युवा आ रहे हैं आगे, नई सोच आगे आ रही है, तो मैं समझता हूं आने वाले दिनों में कुछ अच्छे परिणाम मिलेंगे।
सर मेरा सवाल ये है कि आपने गोमती रिवर फ्रंट में इतना पैसा लगाया उसका क्या लाभ हुआ?
पहले तो आप ये बताइए आप कहाँ से हैं? आप उड़ीसा से हैं? कभी लखनऊ गई आप? कभी लखनऊ जाइए, गोमती रिवर फ्रंट, और उसके बाद ये सवाल पूछिए आप। और अगर एक्सप्रेस वे से चली जाएंगी तो आप समाजवादियों को वोट दे देंगी, और जितने भी दोस्त लोग आपके साथ जाएंगे वो बिना सेल्फी के नहीं मानेंगे वहाँ पे। इतनी अच्छी वहाँ पे सजावट की गई है। उत्तर प्रदेश के जो भी लोग वहाँ जाते हैं सब सेल्फी लेते हैं, और जो भी जितना सजाया है उसको, उसकी बात हो रही है। तो आप उड़ीसा से हैं, इसीलिए आपको शायद ये सवाल पूछ रही हैं। एक बार जाइए आप लखनऊ और फिर ये सवाल पूछिए आप मुझसे कि क्यों बनाया हमने।
सर मेरा सवाल आपसे ये है कि जैसे बीजेपी अलग अलग काम करती रहती है, उसने करा मंदिर, चाय, गधा और खिचड़ी, तो अब इसके बाद बीजेपी के आगे क्या प्लानिंग है और वो किस रुख में अपना आगे प्लान बनाती है?
आपका सवाल मैं इसलिए अच्छा कहूँगा कि बाकी में अभी तक चार साल होने को हैं, जो केंद्र सरकार अच्छे दिनों वालों की जो नीतियां हैं वो चार चीज़ों पे ही केंद्रित हैं, चाय, गाय, गंगा और दंगा। लेकिन अब आपने खिचड़ी की बात कर दी और चुनाव है गुजरात में, तो मैं कहूँगा ये गुजरात का विकास कहीं न कहीं बीमार हो गया है। कोई खिचड़ी अक्सर खाई जाती है जब बीमार होते हैं। ये अच्छे दिनों का अचार, मैं समझता हूँ कि विकास को शायद दस लग गए हैं, इसलिए खिचड़ी की बात की है उन्होंने। और इस बीमार विकास को लाने के लिए कम से कम समाजवादियों ने जो भी काम किए उसकी आज चर्चा हो रही है।
अखिलेश जी, मेरा सवाल आपसे, अगर आप देश के अगले पीएम बनेंगे तो सबसे पहला काम आप क्या करेंगे?
सबसे पहला काम तो शपथ लेने का होता है, जो भी कुछ बनता है तो शपथ लेने का किया जाएगा। लेकिन मैं आपको अभी इतना बताना चाहूँगा कि मैं अभी सैफई से आगे नहीं जाता।
और क्यों नहीं जाता? क्योंकि उत्तर प्रदेश बड़ा राज्य है, देश की दिशा और अर्थव्यवस्था यहाँ से निर्धारित होती है। और अभी मैं उत्तर प्रदेश में हूँ, दिल्ली जाने का ऐसा कोई सपना मैं बड़े सपने नहीं देखता। उत्तर प्रदेश की बात हो रही है, उत्तर प्रदेश की बात करता हूँ। और अगर आपने सवाल पूछा है तो मैं बधाई देता हूँ कि अगर ऐसा कुछ होता है तो सबसे पहले मैं आपसे मिलूँगा। धन्यवाद आपका।
अखिलेश जी, आपने कहा कि Samajwadi Party संघर्ष की पार्टी है। एक संघर्ष आपके घर में भी चल रहा है, आपके परिवार में एक संघर्ष चल रहा है। Samajwadi Party नोट बैन का जो नोटबंदी का है वो विरोध कर रही है, लेकिन अपर्णा यादव जो हैं, आपके छोटे भाई प्रतीक यादव की जो वाइफ है, वो नोटबंदी का समर्थन कर रही हैं। आज सुबह भी उन्होंने ट्वीट करके जो है नमो नरेंद्र मोदी का जो है सपोर्ट किया है। तो इस संघर्ष से कैसे निकलेगी Samajwadi Party?
मैं कहना चाहूँगा कि अगर आपने नोटबंदी पे बुलाया है तो कम से कम नोटबंदी पे सवाल हो जाते, क्योंकि रात में आठ बजे बोल देना कि रुपया सब काला हो गया। आप युवा हैं, आप, मैं समझता हूँ आपने जो भी कमाई की होगी वो तो सारी आपकी काली नहीं होगी, उस पैसे को सबको काला बता देना। आज तो कई लोग डर रहे हैं कि कहीं घोषणा ना हो जाए कि आज रात से सोना लोहा हो गया है। तो इसीलिए आप देखिए कि देश किस दिशा में जा रहा है और ये सांप्रदायिक दल किस दिशा में ले जा रहे हैं, तो कम से कम उस पर सवाल आप करिए। घर परिवार की बातें हर जगह होती हैं, परिवार के सब में यही सब होता है।
अच्छा, एक सवाल जो पूरा देश जानना चाहता था, जब योगी जी शपथ ले रहे थे तो मुलायम सिंह भी मंच पे थे, अखिलेश भी मंच पे थे। मुलायम सिंह मोदी जी का हाथ पकड़ते हैं, उनके कान में कुछ फुसफुसाते हैं। जब आप घर में बैठे होंगे लंच के लिए, डिनर के लिए मुलायम जी के साथ, तो उन्होंने बताया कि उन्होंने कान में क्या कहा था?
मैंने और भी कई इंटरव्यू दिया, उसमें इस बात का मैं खुलासा कर चुका हूँ कि नेताजी ने कहा था 2019 में बच के रहना, हमारा बेटा आ रहा है।
जब आप लंच टेबल पे डिनर के लिए या पूरी फैमिली जब बैठते हैं तो अक्सर बातें क्या होती है? राजनीति की होती है या परिवार की होती है या बच्चों को लेकर आप बातें कर रहे होते हैं?
आप पत्रकार हैं, जब आप लंच करते हैं तो क्या पत्रकारिता की बातें करते हैं? अगर आप करते हैं तो हम भी राजनीति की बातें कुछ कर लेते हैं।
कि नोटबंदी के बाद देश मतलब परेशान हुआ है, लोग परेशान हुए हैं, तो डिजिटल इंडिया जो एक है मुद्दा और कैशलेस हुआ है इंडिया, तो उस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है? क्योंकि काफ़ी लोग पेटीएम और कैशलेस इनके आगे इनके आगे बढ़ बढ़े हैं कई लोग, तो इस पे चाय वाला पेटीएम खोलता है, पेटीएम पे अकाउंट खोलता है, तो बहुत चीज़ें हुई हैं इससे, तो इस पे क्या आपकी राय है?
मैंने कहा कई जगह पे कि इस नोटबंदी से सबसे पहले तो बैंकों को बचाने का काम किया गया है और ये प्रधानमंत्री जी को बताना चाहिए कि बैंकों को बचाया है। और जहां तक आपकी डिजिटल की बात है तो डिजिटल की बात करने वाले अच्छे दिन वाले, इनका क्या स्टार्टअप है, क्या स्टार्टअप नहीं समझ में आता, क्योंकि डिजिटल की बात करने वालों हमने अठारह लाख लैपटॉप बांटे हैं। हम तो स्मार्टफोन दे, फोन देने जा रहे थे, मोबाइल, और उसकी बुकिंग हुई एक करोड़ चालीस लाख, लेकिन वो उसको चोरी कर लिया। आप सुना है कोई प्राइवेट कंपनी देने जा रही है मोबाइल। तो मैं कह सकता हूँ डिजिटल पे अगर किसी ने काम किया, समाजवादियों ने क्या अठारह लाख लैपटॉप बांटे हैं, और आज भी जब वो लैपटॉप खोले जाते हैं उसमें अलग बात है कि हमारे नेताजी की फोटो आती है उसमें।
तो आप लोग डिजिटल होने के बहाने अपना प्रचार तो नहीं कर रहे थे। खबर ये भी आ रही थी कि जब लैपटॉप के ऊपर से आपकी फ़ोटो हटाई जा रही थी तो लैपटॉप क्रैश हो रहा था और इसी वजह से Samajwadi Party चुनाव हार गई।
हमसे तो ये भी आरोप लगे कि लैपटॉप बांट कर और उसमें फोटो देके कम से कम समाजवादियों ने रिश्वत दे दिया वोटर को कि वो उसको वोट दे देगा। लेकिन मैं आपसे कहना चाहूँगा, घोषणा पत्र किस लिए होता है? अगर कोई चीज़ हमने घोषणा पत्र में की थी तभी जनता ने वोट दिया होगा। तो ये हमारे घोषणा पत्र का हिस्सा था लैपटॉप, और कोई कहीं हम अंग्रेजी के खिलाफ हैं तो वो भी समझ रहा होगा कि हमने सबसे ज़्यादा लैपटॉप बांटने का काम किया है। तो मैं कह सकता हूँ कि अगर फोटो उसमें नेताजी हमारी आती है तो अब तो ये तो बसों का रंग बदलवा रहे हैं, सुना है हॉर्न भी बदलवा रहे हैं, घरों का रंग बदलवा रहे हैं। तो ये रंगों की राजनीति से कम से कम काम किया है लैपटॉप बांटने का।
सर, आप लैपटॉप की बात कर रहे हैं, मैंने काफ़ी सुना है कि यूपी में अखिलेश सरकार ने काफ़ी लोगों को लैपटॉप दिए, अच्छी बात है, लेकिन ना काफ़ी लोगों की, कई लोगों ने ये भी शिकायत दर्ज की कि आपने लैपटॉप तो दे दिए लेकिन बिजली कौन देगा, कि बिना बिजली के लैपटॉप तो चल ही नहीं सकता ना।
वही सवाल मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, आप कहाँ की रहने वाली हैं? तो आप यूपी में जाइए और पता करिए कि अब यूपी में जब हम थे तो कितनी लाइट आती थी। कानपुर का अगर कोई हो तो जानता होगा, कानपुर में पहले कहते थे कि लाइट नहीं आती, अब कोई कह, कहता था हमारे समय में कि लाइट जाती नहीं है। बनारस में हमने 24 घंटे बिजली देने का काम किया और अब आप भी स्थिति पता कर लेना कि किस स्थिति में है लाइट। और ये तभी संभव हुआ होगा जब ट्रांसलेशन लाइन बिछाई होगी, ट्रांसफार्मर लगाए होंगे, और बनारस जैसे समय जहाँ पे बहुत ज़्यादा दिक्कत है, बहुत संगन बसा हुआ है, वहाँ भी लाइन बिछाकर बिजली देने का काम किया था हम समाजवादियों ने।
मिनी अखिलेश उर्फ उर्फ Shashivardhan Shakya जी, आपने सारे सवालों के बड़े अच्छे तरीके से जवाब दिए हैं। जाते जाते एक अंतिम सवाल कि जनता ने आखिर धोखा क्यों दिया, दिल पे हाथ रख के जवाब दीजिएगा।
अगर आपने दिल पे हाथ रखने की बात कही है तो मैं ये कह सकता हूँ कि अगर आप संगीत सुनते होंगे तो आपको वो अल्ताफ राजा की एक लाइन याद होगी, शायद वही मैं कह के अपनी बात खत्म करना चाहूँगा कि फूलों के साथ गुलशन में बबूल भी होंगे, और क्या हुआ जनता ने अगर बेवफाई की उसके अपने असूल भी होंगे। तो शायद उन असूलों की वजह से जनता ने धोखा दिया हो, लेकिन कम से कम आपने धोखा नहीं दिया। चुनाव के दौरान आपको इंटरव्यू दिया था और आपने दोबारा याद किया, उसके लिए बहुत बहुत आपका धन्यवाद।
ये थे हमारे साथ मिनी अखिलेश उर्फ Shashivardhan Shakya. इस पूरे वीडियो का मकसद किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं था, यह एक महज मनोरंजन के लिए बनाया गया वीडियो है। आपको यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, और आप मिनी अखिलेश से कोई भी सवाल पूछना चाहते हैं तो वो भी कमेंट बॉक्स में लिखें। अगली बार हम उनसे वो स-, आपका सवाल ज़रूर पूछेंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। नमस्कार।